वरणिवे सरमनी पर्षणं मंदहा सरुचिरान नाम्भुजं पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा धर्मनंदनमहं विचिंतये ओम अवतारिने स्री स्वामि नारायनाय नमो नमहं श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमहं श्री गुरुचर्ण कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामि नारायन भगवान नी जय श्री हरे कृष्ण महराज नी जय श्री घनस्या महराज नी जय कथा संबलनारा अबधाज भगतोंने खूब हेत्थी जय श्री स्वामि नारायन श्री हरे चरित्राम्रुच सागर पूर्चोथू तरंग तोत्यर्मो भगवान श्री हरे पेस जालमा छे त्यांती चुड़ा पधारी रया छे ए लिलानों आपने स्रवन करी सु मध्यनी से भई जानिके रिपकू सेख हरी देन निज निज गए मकान पर सब ही सयनकीन पलंग पर श्री हरी पोधर हे संत करन लगे ध्यान आसन अडग लगाय के छोड़ दिये अभीमान मध्यरात्र थै एम जानिने स्रीहरिये दरबारोने सभामाथी उठवानों कई त्यां सुदि महराजे सत्संगनी वातो करी हरी भग्तोय पन जम चातक बरबर चंद्रना रसने पितो होई एवी रिते चकोरनी जेम एहरी भग्तोय महराजनी अम्रुत्वानीनु पान करियो मध्यरात्री थै बदाने उठवानों कहियो बदा हरी भग्तो पोत्पोताना मुकाम उपर गया सुई गया स्रीहरी पलंग उपर पोड़ी रहिया संतो ध्यान करवाला गया आसन अडग स्थिर करियो देहनु बान पन भुली गया स्रीहरी ना मुख रुपी पुर्णचंद्र जगमग ज्योती करि रहियो हतो संतो रुपी चकोरोनो समुह एक नजरे तिने जोहियो हतो सवार्थवा आवियो अने जरे अरुणोदय थयो त्यरे सव संतो नारायन धुन बोलुआ लागया हरी चरित्राम्रुत सागर मा पात्थी सात वार अपड़े साइम बढ़ू महराज पोड़िया हरी भक्तो पोड़िया पन संतो पोड़िया उक्याई नथियावतु मामा ज्याज्या कथा वे तमें सांबल जो ध्यान थी संतो आखबंद करें ध्यान करवा बेठा ध्यान मा लिन्थ हया ये संतो ने वी जीत होती के ध्यान करवा बेशे ध्यान करता करता अज उंगावी जाई तो सुई जवानू उंगना वे तो आखिर ध्यान करवानू संतो नी केवी अधभूत रित स्रीजी महाराजया प्रवर्तावी कउचुने महाराज जेम सर्वपरी छे ये महाराजना एकांतिक संतो शर्वपरी छे महाराजी केवी रित प्रवर्तावी हती गरहस्त पत्थारी मां पढापढा आलोटिय अमारे 182 कल्लाग 8 2 लाक 2 संतो नी आखी रित जूदी पत्थारी मां बेश वानू आख बंद कर दिमानम्शी पुझा ध्यान करे तिल चिननो पाठ करे पाँच मिनिट, दस मिनिट, पंदर मिनिट, अडधो कल्लाक लाग, लागे हावे उंग चलित छे, त्यारे सुवानू गणिवार पाँच मिनिट माई उंगाई छे, अन गणिवार अडधो कल्लाक लागे आवी संतोनी रिदभातो हती, अत्यार कल्युग मा देखाती न थी, अपने भाग्ये साली छिये, अपना लोया धम मंदीर मा, अपना संतो मा, आवी रिदभातना अपने दर्शन थाई रात्रिनों समय अने प्रभातनों समय, आ बे समय जेने सुधार्या ने, इने आख्वी जिन्दगी सुधरी गई दुर भग्य छे अत्यारना मानस नू सवार पण खराब रित्ये सरू थाई छे और राद पण खराब रित्ये का टीवी जोता जोता का फोन जोता जोता बराबर और सवार पण एविज रिते सवार और सांज सुवानू और जागवानू आपणा दिवसना बे छेडा जो सुधारी सुने तो आख्षो दिवसने आख्षो जीवन आपड़ु सुधरेलू सफ़ड सांतीमय और सत्संग में बनी जशे आदत पाड़ो सवारे जागी महाराजनु द्यान करी महाराजनी मूर्तिन रदैमा तारी पछी आगल जईए जेहरी बग्तने मानसी पुजा ध्याननों अंगो होई येना माते आजनी कथा कामनी छे थोड़ी आगल वात ची आपड़े स्रीजी महाराज भगवान छे सर्वोपरी पुरुसोतम नारायन छे सता तमने अने अमने सिखवाडवा माटे स्रीजी महाराज पुजा करता स्रीजी महाराज मानसी पुजा करता वचना मुरुत पण साक्सी छे सागरमा पना जे एक अथा हुआनी छे स्रीहरित बहीं उठत भयेवू सोच विधे कु करने को गयेवू सोच विधे करिके जब आये विधी जूत कर चरण धोवाए स्रीहरि जागी गया, सोच विधी करवा गया, सोच विधी करीने आविया, त्यारे विधी प्रमाने हाथ अने पग दोया बावलनु कोमल दातन बार अंगलनु लईने आपियू, पची दातो उपर घस्यू, पची सुखधाम, गनस्याम, स्रीहरि सोनेरी बाज़टू उपर बेठा जारे स्रीहरी दातन करी, करी रहिया, त्यारे मुख कमल धोयू, रुमाल लईने मुख ने लुच्यू, फुलेल तेल वरणिये लिदू, जेटलू तेल लावियाहता, तेटलू स्रीहरिना अंगो उपर चोली दिदू, ते पची वरणिये स्रीहरिना अंगो ने चोली ने ग परम जड़ती नवडाविया, कोरा वस्त्र थी सरिर ने लुच्यू, ते पचे पितांबर वस्त्र पहरियू, बिजू जरियानी कोरवाळू पितांबर ते वेड़ाय मस्तकुपर ओठीली दू सोनेरी चाखडियों पहरिने आगळ भवनमा आविया, रंग लेहरी स्रीहरी सुसोभीत अने अनूपम मकमलनु सुद्ध अमुल्य आसन पाथरियो हतु, तेना उपर विराजमान थया स्रीहरी राय पुर्व मुखे बेठा, सोनेरी दिवीमा बे दिवा प्रगटाविया हता, अगुरू चंदन नो धूप करियो हतो, परम अनूपम आचमन करियो, के स्री चंदन नो तिलक ललाटमा करियो वच्चे कुंकुमनो लाल चांदलो करियो, पच्छी मानसी पुजा करी, औने त्यार पच्छी स्रीहरी बाल मुकुंद लाल जी, औने सालिक ग्राम विश्णुनी पुजा अरक भेर करी विचारो तमें, आपणने सिख्वाडवाने माटे स्री जी महराज पण पोते पुजा करता, यमानसी पुजा करता भगवान स्वामेयाणनो आश्रीत कहवातो होई, औने प्रातह पुजा करतो नथी, तो इने आश्रीत कहवानो अधिकार छेज नई दुखतो त्यारे थाई, इसलाम मा पांच वार लोको नमाज करे छे, पांच वार इलोको ट्रेन मा होई, प्लेन मा होई, एरपोर्ट मा होई, घर मा होई, गम्यत्या होई, पांच वार नमाज करी सके छे अने आपने एक वार विधिवत पुजा करवानी होनी एक वार खाली तो पन आपने धिला पड़िये थी आ अमेरिका मा अमणा अमणा विच्रण मा बेतरन मुसलिमोंने मलवानू थयो आ देशमा पने लोको पांच वार केवी रिते नमाज करे ची ए जानियू त्यारे सत्संगियोंने केहवानू थाई कि क्यारेक एवो समय आवेन तमारी 15 मिनित नी पुजाने लिधे तमारो स्टोर तमारो विद्नेश तमारी नोकरी मा 10-15 मिनित मोडू थाई उँ होई एक वार भगवान्य खातर भगवान्य पुजा पेला करिये जगतनों काम गोण करी नाखिये जुहो तो खरा ठाकोर जी केवी रक्सा करे चे पन आपड़ा जीवनना कारियों मा सवथी छेल्ला मा छेल्लू स्थान होई तो कोनू छे भगवान्यों जागवा मा मोडू थाई तो चाले है नास्ता मा मोडू थाई तो चाले है बराबर बदी जीगे आई थोड़ो थोड़ो आपड़े बात्रूम नावा जे ये पन सांती थी नाई बराबर कोई जीगे काप मुके ने अने छेल्ले काप क्या मुकाई पूजा मा काप मुकाई पूजा अने मानसी पूजा कितले आनंदनी वाद स्रीजी महराज जह आसन उपर बेसी ने पूजा करता हता ए महराजनू परम प्रसादी भूत आसन जह आसन उपर महराज बेसी ने पूजा करता एज आशन सद्गुरु मुक्तानंद स्वामी पासे हातू, एज आशन आजे पुझेपाद गुरुजी पासे छे, आपणी परंपरमायवू छे, एज आशन ना दर्शन आपणने लोया धम मंदिर जारे तयार थसे, तयारे एना जे प्रदर्शन कोक्स बनवानों छे, एमाए महा प्रसादी भूत आशन एना अपणने मा दर्शन थसे, महराज पुझा करता, मानसी पुझा करता, आजे सत्षंग मा बनने वस्तू, गोण थती जाई छे, आपणना लोया धम परिवार ना लगबग घरी भुगतो आग्रह राखिने मानसी पुझा पुझा करे छे, पन तेम छता, आपणे सावधान बनिये। बपोर्नो समयी छे, महराज ने रोटलो, अने दई जमाडे छे, आखो बंद छे, आतमा रास दोरलू छे, बढ़दी नी मेते चाले छे, खेतरनो काम करनार कोई मानस याने जोयू, अरे अरे भगत, रातरे मोडे सुधी भजन करे, मंदिर मा होई, सवारे वेला जागे आ काम करता करता हळ आकता उंगे छे याने लाकडीनु ठेबू भगत ने अडाडियू भगत जाग्या आको खुली गई औने रित्सरनु आकास माथी दई अने रोटलो इब दोड़ायू आपने विचारी सक्किये मानसी पुझानो केटलो मोटो प्रताप छे वचना मुर्तमा माहराज एम कहे एक हरी भगत सोना चांदीना वस्त्र अलंकार अभूसन ती माहराज नी सेवा करे जे अने बिजो हरी भगत गदगद कंठे भगवान नी मानसी पुझा करे जे तो माहराज एमबोल्या बन्यनू सर्खू फळ छे बोलो मामा तो सुं करू जुए आपड़े सेल उने सस्तु आपड़े हलवो बनाविये सरस्मजानो बराबर मामा अने 56 प्रगार नो नास्तो बनाविये त्रणवागे जागिन घंच्या मारने धराविये अने पची महारत प्रसादी आपए एई स्रे एक मार्ग छे निना करता मंदीर मां बेशिन कथा हमलीन पची प्रसाद ले ये पण तो क्यों मार्ग उत्तम मांसी पुजानो फळ केतलू मोटू छे वडोदरामा गंगाबाय हता अपना साष्तड़ोमा कथा छे एगंगाबाय सवारमा जागे आखो बंद करीने एवी मांसी पुजा करे एवी मांसी पुजा करे एणा सरीर माथी तेज निकलतु ए मानसी पुजा करे भगवान ने थाल धरावे ए मानसी पुजा मा धरावे लो थाल एनी सुगंद बाहरना अरी भक्त अनु भवी सकता आवी रित ए मानसी पुजा करे मानसी पुजा मा महराद ने चंदन, धूप, और पन करे एनी सुगंद बाहरन उभवाई मोगराना फूल, गुलाब, महराजने धरावे एनी सुगंद बाहर नू भुवाई आवी तनमाई थेन मानसी पुझा करे आवा तो सत्चंग मा लाखो दाखला ओजे, एक बे नही पड़ एक दिवस पुझा करता करता एवा तनमाई थे गया, एवा भावी भोर बनी गया तल्लीन बनी गया महराजमा मुर्तिमा डुबी गया, समय केटलो गयो खबर न पड़ी, एक रस थे गया अचानक दर्वाजाव परवाद थे यो कोई भूम पाड़ी, ध्यान तुट्यू, मानशी पुझा खुली गया, आख खुली गया दोड़िया, कोक आयवू लागे छे आतलो बदो समय जितोर दर्वाजो खोले, प्रगट स्रीजी महराज पधारिया महराज ने जोई, गंगाबाई, गेला धेला बनी गया, आरे महराज आप पधारिया अरे गांडी, तो रोज मानशी पुझा मामने बोलावे छे एतले आजे अमने, अमारी मुर्तिनू ध्यान करवा मतु एवी डुबी गई अमने थिव आजे तो अमारे प्रत्यक्स जहू पड़ से, यतले तारी पुझा स्विकारवा माते में प्रगट आएवा छिए अमारे स्नान करवू छे, स्नान कर्यू एना घरना कपडा महराजे पहर्या धोती वगेरे अने पची महराज एना आथनो थाल जहमा आवी रित्य प्रत्यक्स श्रिजी महराजे सेवा स्विकारी उपलेटा ना जादवजी बापा हता अने एमने सत्षंग उपलेटा गामनाज लाला बापा एमने करावेलो जादवजी भाई विप्पुर एकले ब्राम्मन हता जनाता हता कर्मकांडी हता पन्तेम चता गूरु कोने मने लाला बापाने कारण के लाला बापाने लिध्य महराज उळखाया सत्षंग उळखायो अद दिव्य सत्षंग मेलो पुजापाट, ध्यान, भजन, मानसी पुजा, ब्रामन हता अबिदु करता पनावे, तो दिव्य रूपे महराज मा जोड़ा, एकले महराज नू करवा लागया, एक दिवस सवारे, पुजा वगेरे करी, लाला बापाना दर्शन करवा आवे, लाला बापाई ठपको आपो, भगवान ने थाल जमाडो छो, पन तमे मानसी पुजामा चलू महराज ने नथी करावता, एकले महराज ना हाथ एठा ने था रेई छे, एठा हाथ महराजी अमने देखाईडा, अने कहिव, कि तमे आ जादवजी ने सत्संकर आवे, पन अधूरो करेवे छे, एने पुरे- प्रानुसों महराज मानसी पुजाने केटली प्रत्यक्स स्विकारे छे, एतला माते आपने पुण, प्रातह पुजा जे महराज ने आजनाचे प्रमाणे करिये, अने मानसी पुजा, ये पन आपने अग्रह राखीने, क्या रेक आपने चुकी जहिए, तो जहारे याद बपुर नी मानसी पुजा आपड़े चुकी गया, अमेरिका मा तमें जानो छो, कि लगभग मानसोने बपुरे जम्मानुस के जुल होतुज नथी, स्टोर उपर होई, भुली जै, तो मोडा तो मोडा, ज्यारे याद आवे त्यारे, बो पोरपची त्रण चार वागे, इंडिया मा त्रण चार वागे ठाकोर जीन उत्थापन थाई, हो ये मानसी पुजा बद्धन चुकाई जैए अमेरिका मा, ज्यारे याद आवे त्यारे, पड़े आग्रह राखी सू, थोड़ी चिवट चिशू तो थसे, बाक याँ संसार तो भुलावी देएवोच्छे, क्योच्छे, बे पटेल लियावो, मामा, कुओ खोदे, एवे कुओ खोदुओ ये तो तमने खबर छेने, ये माई पत्थराल जमीन होया, पड़े लोया मा केवा पत्थरावोई, येवी पत्थराल जमी कुओ खोदे, मोटो गण ली थेलो, साताट फूट खोदी नाखेलो, नोवे तो येकला पत्थरावे, गण मारे, अनी देसी गण जय चेन तमे, पणी गण मारता मारता चेने, आम जो मावें दिले, हईसो गण मारे, हईसो गण मारे, हम बोलता जाए जोर जोर थी, एक मारे ये थाकेले, पच बिजो, ये थाकेले, आ, येम वारा फरती, बेई बोलें, बेई काम करें, येमा एक त्याथी संत निकला, येने आ द्रस्चे जोयू, येने अथियू, मारा बेटा, अतली बदी मजूरी करें चे, मेनत करें चे, आमा थोड़ा जो भगवान ने उमेरी द चे, उंडा उतरिये ची, महात्मा जी ये कईू, पन तमे आक कुओ खोदो छो, आक घण मारो छो, येमा अईसो अईसो सो करो छो, शिताराम, शिताराम करो, तो तमारी ये भगती पन थाए, ने तमारो काम पन थाए, भगवान पन राजी थाए, पेला पटे लोग परसे के, बाप जी तमे करी बताओ, तो खबर पड़े, येम कई बोलवा थी, शिताराम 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 थाए, ते महात्मा जी ने तांग चेड़ू, महात्मा जी ये कचोटो वाड़ो बराबर नो, ते यार थे गया, आतमा घण ली दो, ये बढ़ी आसे, आ उतरू गण काम करे दो, ये बाधार से, ये एन भौतात जो हो तो, ते उतरी पढ़ाए — आतमा घण ली दो, शिताराम कैने एक गण माय रो, पढि गण जे हो ते ओनो तो, शिताराम कैने बिजो गण माय रो, त्री गण माय रो, तो हमे भूआ जो थे गया, इन महात्मा जी बोल्या, कि yे यहो छे, अ संसार नो प्रवाह यहो छेने, जो ध्यान न राखेने तो भगवान ने बुलावी दे, संसार नो चक्र यहो छेने, कि जो थोड़ी आपणे साउधानी न राखिये, तो आपने भगवान थी दूर थता वारत न लागे, मेनग भगवान माटे करवानी जे, संसार नो चक्र तो ओटोमेटिक चायलाच करवान, स्टोर माटे त्रणव आगे जागवे तो मानस जागीत जाए, पन्पुजा माटे जो खाली 6 वागे जागवे होए न तो पन्धनुर मासमा वेला मंदिर आवा माटे 6 जागवान होए न अन्सी पुजा करिये अत्यार सरस्थ धनुर मास चाले छे रोज सवारे अरी बक्तो महराज माटे अपणा पीवडा घंसे महराज माटे यवा सरस्मजाना मेवा, मिठाई, गर्मा गर्म नास्ता ओले न आवे छे अने महराज एतला बदा राजी थाई छे अने महरा महराज ना बदा पार्शदो पन एतला बदा राजी थाई छे हवार नो नास्तो आवे गयोटले पूरू पचे अन्मान जी जेम एककज छलांग मा दर्यो कुदी जता नेम हवार नो नास्ता वाखो दिवस पूरो थे छे पन तमे बदा भगतो महराज माते नास्तो लाव जो महराज निया धनूर मासमा महराज तमारा हथनो नास्तो जमे छे आपन बो मोटू सोव भाग्य छे पिवडा घंचिया महराज आपना हथनो प्रसाद आएक मैनो ये ओचेक महराज जमे छे माते जरूर्थी पवित्र पणे सारी रिते आपने जे आवडतु होई जेहू आवडतु होई एकाद बे चरण चार पाँ जेतली वानगी पने महाराज माते लाव जो महाराजने जमाड जो श्रीजी महराज भगवाननी पुजा करता मानसी पुजा करता आपनने सिखवाडवा माटे कि आपने भुली न जईए आ मार्ग एकला माटे आजे घणा बदा डोट डायारी भगत एवाद छे पुजानो एवाद छे एकले क्यों पड़े कि आ बदू क्यों छे आ बदू बाहीय कर्म छे हवे आपने अंतरिक कर्म कर्वानी जरूर छे एक वार अंतरिक कर्म सुधिप पौमचै पछी बाहीय कर्मनीने जरूर न थी अवि वातो करनारा belongsे छे सत्संग मा स्रीजी महराज ये मतमा नोता महरात तो त्या सुधी ना मतमा हता कि ब्रह्म स्थितिने पाइमा होई एवा संतो होई येने पन आ धर्मनु पालन करवू आ मर्यादमा रहवू बाकि मुक्तानन्द स्वामी गोपाणन्द स्वामी केविश्थिति वाड़ा हता अपने बधा संतो ने महराज आज मार्गाय पोँ माते कोई नी वाद नई स्रिजी महराज ने आ वाद आपणा ध्यानमा राखी ए मार्गे चालिया साकर नाखेलू दूद सोनाना कटोरामा भरीने गणा हेत्ती लावी विश्णुनी आगल धरावियू पाँच प्रदक्षिना करी पाँच दन्वत प्रणाम करिया 25 तोत्रनो पाठ करियो 25 श्रीहरिये जे भगवान धरावेलो दूधतू ते दूध पिधू त्यां सहु संतो ये पुजा कर लिदी 25 चालवाने तयार थे गया 25 श्रीहरिये अगना करी ते थी बधी सवारी पन तयार थे गया 25 श्रीहरिये तयार थे गया 25 श्रीहरिये तयार थे गया उत्सह वधार नारी नोबत डंका वागवाला लाग्या 25 श्रीहरिये जेडिलाईने दसबार चोपदारो तयार थे ने नेकी पुकारवा लाग्या बधी सवारी तैयार थाईने आवी गई तेनी सोभा वरणवी सकाती नथी अपार वाजिन्तरो वागवा लाग्या जैजै कार थी आकास व्याप्त थाई गयू सोना ना सनगारो थी सोभाडेला हाथी उपर मोती जडित अमबाडी हती अने तेना उपर मोट्टो सोना नो कलस अत्यन्त प्रिय अने सोभादार लाग्तो हतो ते हाथीना उपर अत्य अलोकिक स्वरूप धारन करीने स्रीहरी बेठा हता सुर्यनू अने स्रीहरीनू तेज एक विजामा बढ़ी जतु होतु सुनाना निसान अने वाजिंत्र सहुनी आगळ चालता हाता त्यनी पाचल बजारमा चालता सहु संतो अने हरी भक्तो अत्ती सुहामणा लागता हाता लो खावु पिवु बे सवु सुवु जोवु चाल्या जवु के वलिनावु धोवु संतो नियेवी सघली क्रियाया कुसंगी देखे सतसंगी थाया साधुनी भगवान भक्तनी दरेख क्रिया मा दिव्यता होई ये चालता होई येमा मरियादा होई विवेक होई चालवामा विवेक नी जरूर छे चालवामा विवेक नी जरूर छे, बोलवामा विवेक नी जरूर छे, बेशवामा विवेक नी जरूर छे, धर्मनी जरूर छे छे के नी भगत सभा होई, जे नुजिया स्थान होई, ये त्यां बेशे सोभे वचनामृत्मा महाराजे वात करी लोकनी द्रष्टिये कोई मोटो मायन सावे तो सभामा अगल बेशारवो अनि यहम न करे तो ग्नानी होई अथ्वा त्यागी होई तेने पन महादूख आवे छे बेश्वामा विवेक छे चालवामा पन विवेक छे आपने चालता होई गम्मे त्यारे सभा थाई आए एकला माट तोकू पड़े छे एकला माटे केवू पड़े छे अमारा अनुभूनी वाद तमी एक वार आफ्रिका मावो कच्छना अरी भग्तों एक वार जुओ खेतर माँ जये पदरामनी ये सभा थाई नरिस्पाई लाइन माद ब्याशे इलोकूनी जे मरियादा छे इलोकूना डियेने माजे आबदी सिस्टम ओटोमेटिक आवी गए छे बे वरस्तना चोकरानी मंदीर माँ सभा होई केटला चोकरा? बे वरस्ति लए बाल सभामा 400, 500, 600, 700, 700 बालको थीले युवानो सुधिनी सभात दर सनिवार रविवार थाई लोकूनी अमें जोही छे टले काँ पंडि एकलू नानु बालक पणल पगे लागवानी शिस्टम माँ बेश्तवानी शिस्टम माँ ठसादलेवानी सिस्टम माँ बद्धी रित भात माँ કારણ એ વડિલો ને દાદાને દાદિને બદધાને એરીતે જોયાવ હોય એલે છોકરો પણ એરીતે ટેન થઈ જે અને આપડા છોકરાઓ બધાં બોલો એકવાર અમારે સંતોને ખાનગી માં ચર્ચા થઈ જહેરમાં કઉં છવાજે હાં બળજો અમીએ મેકણ ગમેત્યારે જીએને તો મેકણ માં આવે બાળ મંડળ જ્વધારે છે મેકણના નાનાના આપણે સર્જુતો કેટ્લો નાનો આયુસ્તો કેટ્લો નાનો એ નાના બાળકોય આખી સભા ડોડ રોકવાના પડે ટોકો કસુદ ને કારણ એટ્લુંજ ટોકવાથી કેવાથી આબદુ નથી આવડુતુ પરિવારમાં જેવુ દરસણ કરવાવીએ તો ક્રમ બદ્ધ જાવીએ આ વિવેક છે કોઈ નવો માણસ આવે ને એને આવાત બોવ અસર કરી જાઈ તેની પાછળ સ્રીહરીનો આથી ચલતા ગણો ભવ્ય દેખાતો હતો બ્રમાણદ સ્વામી સ્રીહરીની બાજુમાં ર સ્રીહરી જઈરીયા છે એમ જાણીને ગામના લોકો દર્સન માટે દોડીયા વ્ધા મુખથી વિવિદ પ્રકારના ગ સ્રીહરીને વધાવા માટે સોનાના થાળમા મોતી ભરીને સહું ઉભીહતી સ્રીહરી ગામબાર નીકલે ગામના ચાલતા થયા તે ઓ નાસ્તા માટે જે કઈ ચવાણુ લાવીઆ હતા તે રાખ્યો ક્યાં થી સ્રીહરી કરીહ્ને મુખ્ય પિતામબર વેદ્ય હતા તે ઓ સ્રીહરી નો મહિમાયથાર્તપણે સ્રીહરી સીવાઈ બીજાને કયારે બાવ હતો હરીહરી સીવાઈ ના વીપ્રો હતા તે સતસંગુપર અતી દ્વેસ રાહતા ગામના ભાવિક જે બધા હરી યોને બધી વાત કહી સ્રીહરીને બપોરા કરવા માટે રોક્યા રુક્સોની છાયામાં જઈને સ્રીહરીએ કરીઓ ચાર ઘડી સુધીક ઉતારા માં રહીયા હરી ભક્તોને રાજી કરીયા અતી સુખાપ્યું બધા આ બધા ભગ્તો વેથી સકે કે ન વેથી સકે અજી આ બધાની સ્થિતી પૂરે પૂરી ખબર નાથી ભગવાન હોય એને સેવાનો ઉંચા પણ હોય સ્વમીજી કે સેવા હીતો કે જોહાં પાંચવાર પુછે ઉછનાર ભાવ દેખાડ નાનો નથઈ સકે એટલે હરી ભગ્તો જાજા હોવા ને કારણે હજી આ ગામનારી ભગ્તો નાના છે નવા છે હજી એક રીત છે આ વિવેક છે આપણે આગળાવી ગયું માહરાજ કોકની સેવા સ્વિકારતા એપણે ના કલ્યાન માટે આ ખૂબ સમજવાજે વાજ છે ખૂબ સમજવાજે વાજ છે મેતમને કયું હતુને પાંડવોને કવ્રોનુ જે મહાજ યુદ્ધ થયુને હજારો લાખો કવ્રો માણસો કપાય ગયા આવા પાંચ યુદ્ધ્યને ગણેવાજ બોં સરસા આ વાત છે દો અતી સમજવા જઈ વાત છે એક માણસના રદેમાં રોજ દિમાક અને દિલ વચ્ચે લડાય ચાલતી હોઈ લાગણી અને માગણી વચે યુદ્ધ ચાલતુ હોઈ ખબર છેન તમને સગો ભાય હોય બેવાર મદદ કરી હોય અને ભાય હ દીલ સુંકે જુદી વાદ કરે અને દીમાક સુંકે દીલ અને દીમાક વચ્ચે દરોજ યુદ્ધ ચાલે જે બીજુ એવક યુદ્ધ કર્તવ્ય અને અધિકાર વચ્ચે કર્તવ્ય અને અધિકાર વચ્ચે નું યુદ્ધ સતત ચાલે જેવા કર્વી એહરી ભક્તો નું કર્તવ્ય છે સાંબળ જો પણ સેવા લેવી એ મંદીરના સંતો ભક્તો નું અધ સાહુકાર સંરુદ્ધ માણસ પાસે આવી રડવા લાગ્યો કર્ગરવા લાગ્યો મને 300 રુપ્યા ઉછીના આપો સહય ઘરે દિકરીનું લગ્ણ છે ખુબ કર્ગરો દુખી હતો ખરેખર ગરીબ હતો દઈની હતો સાહુકરને દયાવી કે ગામાં આત્લો દુખી દરીદ્ર માણસ હોય ઘરે દિકરીના લગ્ણ હોય અન લગ્ણ માં એક સારુ કપળુ લાવવાની પણીની સ્થિતી નથી દયાવી ગઈ કર્મ બરાબર ચાયલો વર્સો સોદી દરેક મએગાની પેલી તારીખ્યાગ ગરીબ આવે સેથને ઉદારતાતી 300 ઘરમા મોટો પ્રસં માથે મોટુ દેવુ સ્થિતી બધી બદ્લાઈ ચુકી હતી અને પેલો ગરીબ માનસ ક્રમ પ્ર કામ પણ ધંદા રેયા નથી હવે અને ઘરમા અમે પણ લગન લેવાયું છે તો હવે માથે આત્લો બુદુ ખર્ચ છે નવગર ના જા ઉપાછો સમજ્યા તમે સાહુકારે દયાએ કરીને 300 રુપ્યા આપેલા બાંધી આપેલા ઇસાહુકારની દયાને આ ગરીબ માણશે પોતાનો અધિકાર સમજેલી તો જહું તમે કર્તવ્વ્યાને અધિકાર વચ્ચે યુદ્ર સતત ચાલે છે માહરાજા પાંડુ હસ્તિનાપુરના સમરાટ હથા એને એમ થયું હું નાનો છો આટલું મોટું હું રાજ્ય ભોને મારા મોટા ભાય દ્રતરાશ્ટ આંઝલા છે એને પણ થોડા દ્યં રાજ્ય મળે તો સારુ મોટા ભાય ને પણ થોડા દીસ રાજ્ય ભોગવા મળે એટલે રાજ્ય થોડા સમઈ માટે મોટા ભાય ને આપિને મળું હોતું એને સોં સોં સમજે લીદું અને કેવો અધિકાર માયનો જોયન્તમે સમજ્યાન્તમે ના સમજ્ય અધીકાર ને કર્તવ્ય વચે મહા યુદ્ધ ચાલે જે બોસ સમજવા જેવે આબધી વાતો જે ક્યારેક બાપાય પણ થળું હમજું જોઈએ બધામ દીક્રો બોલી જેતો બાપાય પશી ક્યારેક ચતું કરો આરી ભગ્તો હતાયની સેવા નસ્વિકારી મહારાગનું લક્ષ્યતો એ છે કે દરેક જીવ સત્સંગમાં આગળવધ બ્રમચાર્યક તામબા કુંડી લેન આએવા ઉના મણું જેને કેવાય પાણી ગરમ કરવાની વેવસ્થહાયમાં એતલે સેવાના નીમિતે આમણે ધરમાદાની જગ્યાયા આ મોટુ કરમા ત્રામા કુંડી હતી ઉના મણું હતુ એમારાજ ભેટાય પૂછે એટલે પછે આજ પેલ્લે દીંશે તમારે માટે સ્ણાન કરવું લાયઓ છું મારાજ સ્રિજી મારાજ ઉભાથઈ કયા બ્રમચારી અમે શીક્ષા પત્રિમાં આગના કરી છે ખરી ભોક્તો ધરમાદો બ્રમચારી આ શેવા ન લેવાઈ જાઓ તમે આ પાત્ર પાછો આપો મારાજે કડક થઈને બ્રમચારી ને પાછા બ્રમચાર્મચામચાર્ય મારી આપો સરેવાં પાછો તમે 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 દિકરાં લગનમા छे त्वदियम वस्तु गोविंद तुभ्य मेव समर्पयेत। आतो कार्य करताओनी स्पर्धा थाई। क्या आने अतली सेवा करावित। हुँ आना करता वधार कराविदो। बीजा पासे कराविदो। आ सेवा नथी। आपड़ी वात होई तो स्पर्धा करो। हुँ जाजी सेवा करू। बीजा पासे पराणे, प्रेसर करीने, पाच जना भेगा थाईने, सरम्मा नाखेने, मुबत्मा लईने, आ सेवा नो विवेक नथी। आ सत्षंग मा घणा अरी बगतो एनली दे पाछा पड़े अच्छे। एतली आवात करूँ जू। महराजेस, अरी बगतो नो आग्रह होवा छता, नवा अरी बगतो छे एम मानी ने रसोय नली धी, परन्तु बगतो जैरे दिलगीर थवा लाग्या, त्यारे टिमन करावानी छूट आपी, महराज के सारू एक काम करो, जाजा मान सो छे, तमे रसोय करो, समय पन बगड़ से, हरी बगतो पन जाजाचे, खर्चो पन थस, तमे एक काम करो, नास्तो करावी दो, वचलो रस्तो जोयू, हरी बगतो मा जेने जेकली स्रद्धा आती, तेकलू ते टिमन नास्तो साथे लाविया हता, आगल तिरावा जाता, स्रीहरी नी साथे जे दर्बार हता, ते पोताना भाव प्रमाने सेवा करी, तेमा काई कसर राखी नई, त्यानी भाव ना वाली राणिये वरणिनी पासे, श्रीहरी ने माटे थाल करावियो, श्रीहरी पन तेमना भाव थी थाल जम्या, इती श्री सहजानन्द स्वामी सिस्य, सिद्धानन्द मुनी विरिचित, श्रीहरी भेंस जाड़ थी स्नान आधी करीने चालिया अने चूड़ा मा पधारिया ए नामे तो त्यर्मो तरंग समाप्त थयो बोलो घनस्याम महराजनी जय